किसी भी फिल्म की सक्सेस के लिए तीन एलिमेंट बहुत जरूरी होते हैं सबसे पहला तो फिल्म की कहानी, दूसरा फिल्म का आर्टिस्ट और तीसरा फिल्म का डारेक्टर अगर इन तीनों चीजों का अपस में ताल मेल बैट गया, तो समझ लीजिए कि फिल्म सूपर हिट हाला कि कभी-कभी फिल्म की सक्सेस हासल करवाने में, फिल्म के लीग चेहरों की पॉपुलारिटी का भी बड़ा योगदान होता है लोगों के बीच में उस चेहरे का बोल बाला होता है, इसका हालिया एक्जेम्पल आप खुद देख लीजिए KGF2 स्टार और यश, जिनके नाम से ही उनकी फिल्म की टिकेट्स बिकी और उनके नाम ने इस फिल्म को काफी हद तक सुपर हिट बना दिया लेकिन इस बात से भी डेनाई नहीं किया जा सकता कि KGF2 में यश ने ऐसी एक्टिंग की जो अनबीटेबल है उस किरदार को अब यश के अलावा कोई नहीं ने बहा सकता क्योंकि यश की स्किल्स हैं जो सिर्फ उनके पास हैं और इसी स्किल्स की वज़ से आज वो सिर्फ कनअद इंडस्ट्री के ही नहीं बलकि देश के रोकिंग स्टार बन गए हैं लेकिन आपको बता दे कि स्टार्डम को पाने के लिए यश ने काफी लंबा टो ट्रेवल किया वो पहले से ही कन्नाड इंडस्ट्री के सुपर स्टार नहीं थे बलकि एक मामूली टीवी एक्टर थे मगा टीवी की दुनिया में जाने के लिए एक साल के अंदर ही उन्होंने अपनी एक्टिंग का ऐसा दमखम दिखाया कि उन्हें फिल्म मिल गई और आज वो KGF2 जैसी पान इंडिया फिल्म के स्टार वन गए हैं ये यश्ट की मेहनत, उनके हाड़ वर्ड, उनकी स्किल्स और स्पेशल योंकी आक्टिंग का ही कमाग है जो आज वो इस मुकाम पर हैं ऐसे ही यश्ट जैसे कई स्टार्स हैं जिन्होंने अपने करियर की शुरवात को महस छोटी टीवी सीरियल या टीवी इंडस्ट्री से की मगर आज वो अपने इंडस्ट्री का बहुत बड़ा और जानवाना चहरा बन गए हैं वेलेस लिस्ट में कौन-कौन हैं चलिए बताते हैं आपको शारुक खान बॉलेवुड के किंग कहे जाने वाले शारुक खान के करियर की शुरवात भी टीवी इंडस्ट्री से हुई थी किंग खान टीवी सीरियल फौजी और सरकस में नजर आते थे ये दोनों ही अपने समय के सबसे चर्चिट टीवी सीरियल्स हुआ करते थे मगर आज शारुक बॉलेवुड इंडस्ट्री के बादशा कहलाते हैं शशान्त सिंग राजपूर आज पले ही शशान्त हमारे वीच ना हूँ लेकिन उनका अभिन्य आज भी लोगों के जहन में जिन्दा है आज भी लोग उनके एक्टिंग की तारीफ करते नहीं थकते दिवंगत एक्टर शशान्त सिंग राजपूर भी चर्चिट टीवी सीरियल पवित रिश्टा का हिस्सा रहे चुके हैं इस टीवी सीरियल में शशान्त की गर्लफरेंड रही अंकिता लोखंडे भी मुखे किरदार में थी ये सीरियल टीवी दर्शकों के बीच खूब पसंद किया गया आयुश्मान खुराना आपको जानकर थैरानी होगी और शायद कुछ लोगों को तो इस बारे में कोई भनक भी नहीं होगी केक्टर आयुश्मान खुराना भी फिल्मों में आने से पहले टीवी में काम कर चुके हैं आयुश्मान टीवी रियालिटी शोर रोडीज का हिस्सा रहे चुके हैं वहीं वो एक थी राजकुमारी और कयामत जैसे टीवी सीरियल्स में भी नज़र आ चुके हैं जिन में उनकी आक्टिंग स्किल्स का हर कोई हाटकोर फैन बन गया था इर्फान खान शुशान की तरह आज अभी निता इर्फान खान भी हमारे बीच नहीं है लेकिन इंडियन सिनेमा में उनके कॉंट्रिब्यूशन को कभी फुलाया नहीं जा सकता इर्फान ने नभ्य के दशक में काई टेलेविजन धारवाहिकों में काम किया इनमें चानक के भारत एक खोज, सारो जहां हमारा बनेगी अपनी बात चंद्रकांता श्रीकांत और ग्रेट मराथा शामिल है टीवी सीरिल चंद्रकांता में अपने करदार की विज़ सिर्फान बहुत पॉपुलर रहे बॉलिवूद की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्स्क्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूद को and yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं